अस्सलाम वालेकुम welcome to S K vlogs. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि हम जो बछड़ी लेकर गए थे वो हमारी सेल हुई है या नहीं हुई, कितने की सेल हुई है, इसके बारे में मैं आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही मज़े की होने वाली है, आपने इस वीडियो को मुकम्मल एंड तक ज़रूर देखना है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ना हम इसको वापस लेकर आ चुके हैं अपने घर में। तो इस बछड़ी का जो था रेट बहुत ही कम लगा था, ठीक है ना, बहुत ही कम। अगर इसका रेट कुछ इस तरह एक लाख बीस हज़ार, तीस हज़ार इस तरह अगर इसका रेट लगता तो हम इसको सेल कर देते। तो बस ये नसीब में यही था कि भाई ये वापस आ जाएगी दोस्तों। तो इंशाल्लाह अब इसको अपने पास ही खड़ाएंगे, ठीक है ना। अब इसको बड़ा करके फिर ही हम इसको सेल करेंगे दोस्तों। माशाल्लाह से माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी है। इसकी बछड़ी अकेली है ना, इसकी कोई परेशानी या इस तरह वाली कोई बात भी नहीं है। तो दोस्तों माशाल्लाह से आप इसका वेट भी चेक कर सकते हैं, कलर भी बहुत खूबसूरत है। तो माशाल्लाह से इसकी हर चीज़ जो है ना बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत है दोस्तों। दोस्तों हमने इसको वंडा भी डाला हुआ है, यहाँ पर आप देख रहे हैं वंडा है, ठीक है ना, चारा है और क्या कहते हैं सैलेज वगैरह जो है ना डाला हुआ है दोस्तों। बस तो ले आए थे हम, लेकिन ना बहुत ही लॉस होता था हमें, जिसकी वजह से ना हमारा यही था कि हम इसको अब सेल नहीं करेंगे, हम अब इसको वापस घर ले आएंगे। इस वजह से हम इसको वापस ले आए थे, वरना दोस्तों ये कम से कम तीस चालीस हज़ार का हमें लॉस होता था, तो हमने सेल नहीं की। तो अच्छा यार, मैं एक और बात बताना चाहता हूँ कि मैंने यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है कि ना वो आ, इन बछड़ों की खुराकों के लिए ना वो बहुत कुछ करते हैं, बहुत कुछ करते हैं। तो मुकम्मल हल मैं आपको बताऊंगा इसका कि दोस्तों अगर आप के पास सैलेज और वंडा है ना, वंडा वंडा भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी कंपनी का अच्छा होता है और सैलेज जो है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा अच्छा होता है। इसके बारे में मैं आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन जो है इस वीडियो में दूंगा, लेकिन आपने ये वीडियो मुकम्मल एंड तक ज़रूर देखनी है। अच्छा दोस्तों, जो इसका सैलेज होता है ना वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि सैलेज किस तरह का होता है और क्या-क्या इसके अंदर डलता है। दोस्तों सैलेज के अंदर ना जब मकई तैयार हो जाती है तो उसको मशीन लगाकर उसके अंदर बहुत सारे ऐसे मिनरल्स होते हैं वो डालने पड़ते हैं, ताकि जो जानवर खाए वो चीज़ हज़म भी करे और उसका फ़ायदा भी जानवर को हो। जब वो जानवर हज़म करेगा, जो चीज़ खाएगा दोस्तों, तो वो मज़ीद ज़्यादा खाएगा, ठीक है ना, पहले से घास की निस्बत ज़्यादा खाएगा। और दोस्तों एक और बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पर अगर हम इन अपने बछड़ों को घास डालते हैं, ठीक है ना, घास से जानवर बहुत कमज़ोर हो जाता है, ठीक है ना, वो अपनी जिस्म की जो ताकत होती है वो खो बैठता है। तो जिसकी वजह से ना जो हमारे बछड़े हैं वो ज़्यादा देर तक पल नहीं सकते, ठीक है ना, वो अपना वज़न नहीं बढ़ा सकते। तो इसके लिए मैंने आप, मैं आपको दिखा देता हूँ कि सैलिज और वंडा जो है वो कौन सा लें, दो चीज़ें हैं और आप ज़्यादा आइटम्स इनको डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि जो सैलिज होता है वो किस चीज़ का, किस चीज़ से तैयार होता है। यहाँ पर दोस्तों हमने जो है ना अपने खेतों के अंदर ना जो है मकई को उगाया हुआ है। आपके बिल्कुल सामने यहाँ पर बड़े बड़े पत्तों वाले नज़र आ रही होगी दोस्तों, ये मकाई है। यहाँ पर मशीन लगाकर इसको तैयार किया जाता है। बहुत सारे मिनरल्स इसके अंदर डालते हैं, जिसकी वजह से ना जानवर पेट फुल करके खाता है, ठीक है ना, और जो खाता है वो जानवर को लगता भी है दोस्तों। यहाँ का मौसम बहुत अच्छा हुआ हुआ है दोस्तों, बारिश भी आ रही है, बहुत मज़े का हुआ है। गांव में ना बहुत ही वैसे इंजॉय होता है जब बारिश आ जाए तो इस तरह का माहौल हो, अच्छा हो, ठीक है ना, बहुत ही मज़ा और इंटरेस्टिंग गांव में आने का बहुत ही मज़ा आता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर ना जो वंडा पड़ा है मैक्सिमम कंपनी कंपनी का वंडा है। और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि कौन सी आ, इसके अंदर चीज़ें जो है वो मिक्स हैं पड़ी। यहाँ पर जब आपने लेना है ना, ये गोली वाला वंडा लेना है, ठीक है ना, इससे जानवर का जो है ना गोश्त बनता है, वो जितना खाएगा दोस्तों उतना ही बेनिफिट होता है। जानवर अपना वज़न बढ़ाएगा तो आ, उस हमें भी बहुत ही फ़ायदा होगा दोस्तों। और माशाल्लाह से ना हमारे जो जानवर हैं वो अब अपना जो वज़न है वो बढ़ा रहे हैं। बस यही अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है, करम है अल्लाह पाक का कि अल्लाह पाक ने हमें इतनी तौफीक दी है कि हमने इतने जो हैं वो जानवर वगैरह रखे हुए हैं। तो मैंने बहुत सारे, बारिश आ रही है यहाँ पर, मौसम भी बहुत मज़े का बना हुआ है, फुल बादल। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा था कि यार वो दलिया वगैरह, चने की आटी, ठीक है ना, घास भी मिक्स करते हैं और बहुत सारी ऐसी जो हैं वो चीज़ें बनाते हैं जिसका ना फ़ायदा तो होता है, लेकिन ना फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ना वो बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। बस इनके लिए ना अमूमन जो ग़िज़ा है वो साइलेज और वंडा। साइलेज मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह का होता है। यहाँ पर मैंने आपको पहले भी एक वीडियो के अंदर दिखाया था कि भाई साइलेज कौन सा यूज़ करना है, आ, आ, कितना यूज़ करना है फ़ी बछड़े के लिए, इनकी मिकदार जो है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हो कि जानवर जो है ना वो सैलिज खा रहे हैं। सैलिज के अंदर ना घास वगैरह भी जो है ना वो मिक्स हुआ हुआ है, लेकिन हमने इतना घास मिक्स नहीं किया जितना सैलिज है। दोस्तों ये है बिल्कुल प्योर सैलिज, इसको बोलते हैं सैलिज। इसके अंदर मिनरल्स वगैरह भी जो है ना वो होते हैं, तो बहुत ही अच्छा होता है इनके लिए, बहुत ही बेनिफिट जानवरों को मिलता है इससे।
तो उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपने ये वीडियो एंड तक लाजमी देखनी है। दोस्तों, मेरी यही कोशिश है कि आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियोस लेकर आता रहूँ ताकि आप भी आ, आ, इस इस चीज़ के अंदर इंटरेस्ट रखें और आप भी ये काम जल्द से जल्द स्टार्ट कर लें। तो दोस्तों, अभी के लिए इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।